ये हेयर ग्रोथ मास्क बालों का झड़ना रोककर पतले बालों को इतना मोटा, घना और लंबा बनाएगा कि संभाल नहीं पाओगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ayurved के health and beauty secret में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ एक ऐसा हेयर ग्रोथ मास्क, आप इसे हेयर रीग्रोथ मास्क भी कह सकते हैं। ये झड़े बालों को जल्दी से उगाने में मदद करेगा, पतले बालों को मोटा घना बनाएगा, बालों की जो ग्रोथ है उसको भी तेज़ी से बूस्ट करेगा। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग है गाइस, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को SCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ चैनल SCRIBE करें, बेल आइकन को दबाएं इसी तरह की यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए। इसके अलावा आपका वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है या आपका कोई भी हेल्थ एंड ब्यूटी से रिलेटेड क्वेरी है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। सो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए फ्रेंड हमने यहाँ पर लिया है अदरक यानी कि जिंजर। जिंजर में जिंजोल नाम का पोषक तत्व होता है जो बालों का झड़ना रोकता है, झड़े बालों को जल्दी से उगाने में मदद करता है। इसके अलावा अदरक में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं जो बालों के झड़ने टूटने की प्रक्रिया को भी रोकती हैं, डैमेज बालों को रिपेयर करती हैं, बालों की ग्रोथ को तेज़ी से बूस्ट करती हैं। इसके अलावा भी अदरक में बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो बालों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं और डैमेज बालों की मरम्मत करते हैं। जिंजोल नाम का जो तत्व होता है वो हमारे स्कैल्प को, वो हमारे स्कैल्प के ब्लड फ्लो को तेज़ कर देता है, जिससे हमारे बालों की जो जड़ें हैं वह एक्टिवेट हो जाती हैं और वहाँ से नए बाल उगने की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो जाती है। इससे बाल घने होते हैं, झड़े बाल जल्दी से उगाते हैं। साथ ही ये बालों की ग्रोथ में भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पर मैंने दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया, इसको मैंने इसको मैंने इस तरह से क्रश कर लिया और उसके बाद मैं इसको छान कर इसका जूस निकाल लूँगी। आपको यहाँ पर एक से दो चम्मच अदरक का जूस लेना है। अदरक का ज़्यादा इस्तेमाल भी हमारे बालों के लिए नुकसानदेह हो सकता है, इसलिए आपको यहाँ पर एक या दो चम्मच ही अदरक का जूस लेना है। तो इसको मैं इस तरह से कपड़े की हेल्प से छान ले रही हूँ। आप चाहें तो इसको पीस करके इसे छन्नी की हेल्प से स्क्वीज कर सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड अदरक में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो हमारे स्कैल्प में डंड्रफ और ईचिंग जैसी प्रॉब्लम को दूर करती हैं और हमारे स्कैल्प को क्लीन करने का काम करती हैं। तो इसको हमने स्क्वीज कर लिया है और, और हमें यहाँ पर एक चम्मच अदरक का जूस मिल गया है। नेक्स्ट चीज़ फ्रेंड मैं यहाँ पर ले रही हूँ एलोवेरा। मैं यहाँ पर ताज़ा एलोवेरा ले रही हूँ। तो दो इंच के लगभग मैंने यहाँ पर ताज़ा एलोवेरा की लीव लिया हुआ है, फ्रेश लीव है। तो अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा नहीं है तो आप मार्केट वाला अच्छी क्वालिटी का एलोवेरा जेल ले सकते हो। तो दो से तीन चम्मच आपको यहाँ पर एलोवेरा जेल ले लेना है। तो मैंने यहाँ पर लीव लिया है, इसको मैं छील कर इसे इसका सारा जेल एक्सट्रैक्ट कर लूँगी। तो अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा लीव है तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये हमारे हेयर ग्रोथ के लिए, बालों को सिल्की शाइनी बनाने में मदद करता है, बालों को जड़ों से मजबूत करता है। तो एलोवेरा की जो लीव है उसको मैंने छील लिया है और अब मैं इसका सारा जेल निकाल लूँगी। मैंने अपने वीडियोस में एलोवेरा जेल निकालने के कई सारे तरीके शेयर किए हैं, मेरी पिछली वीडियोस में आप देख सकते हो। इसके अलावा मैंने हेयर ग्रोथ से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं और aloe vera anti dandruff and hair anti dandruff and hair growth mask भी मैंने अपने चैनल पर शेयर शेयर किया है, तो प्लीज़ आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा।
और इसी तरह की यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए, हेयर ग्रोथ से रिलेटेड और स्किन केयर से रिलेटेड वीडियो देखते रहने के लिए मेरे चैनल को अभी तक आपने SCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SCRIBE करें, बेल आइकन को दबा के ऑल ऑप्शन को ज़रूर सिलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। आप अगर एक बार ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं तो आपको हमेशा हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहती है और अगर आप ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं करते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाएगी। तो फ्रेंड, मैंने सारा जेल निकाल लिया है और यहाँ पर मैंने लगभग तीन चम्मच एलोवेरा जेल ले लिया है। तो अगर आपके बाल ज़्यादा थिक हैं तो आप यहाँ पर एलोवेरा ज़्यादा क्वांटिटी में भी ले सकते हैं। जो है इसको मैं इसको मैंने ginger juice में ही मिक्स किया है। तो नेक्स्ट गाइस, मैं यहाँ पर ले रही हूँ ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून का तेल। जैतून का तेल में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती है, विटामिन ई से रिच होता है जैतून का तेल, जो कि हमारे हेयर रीग्रोथ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। जिन लोगों के बाल झड़ गए हैं उन्हें जैतून का तेल का ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, इससे बाल जल्दी से उगना शुरू होते हैं और बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होती है और हेयर फॉल भी कंट्रोल होता है। साथ ही ये सर के डैंड्रफ को भी दूर करने में मदद करता है। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच जैतून का तेल ले रही हूँ। आप अपनी ज़रूरत के अनुसार इसकी क्वांटिटी घटा या बढ़ा सकते हैं। दो चम्मच मैंने यहाँ पर जैतून का तेल ले लिया है। नेक्स्ट गाइस, मैं यहाँ पर ले रही हूँ कैस्टर ऑयल। मैं यहाँ पर cold pressed castor oil castor oil ले रही हूँ। कोई भी कैस्टर ऑयल आप ले सकते हो, जो भी मार्केट में आपको ईजिली अवेलेबल हो जाता है वही कैस्टर ऑयल आप ले सकते हो। कैस्टर ऑयल यानी कि एरंडी का तेल हेयर रीग्रोथ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। गंजे सर का गंजापन दूर करने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये गंजे सर पे नए बाल उगाने में बहुत ही बेनिफिशियल है ये हेयर मास्क। तो अगर आपके सर पे कहीं पे पैचेस पड़ गए हैं तो भी आप इस हेयर मास्क को ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आपके बाल कहीं पर बहुत ज़्यादा झड़ गए हैं तो आप इस हेयर ग्रोथ मास्क का वहाँ पर इस्तेमाल करें। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में वहाँ पर नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। साथ ही बाल जल्दी से लंबे और घने भी होंगे। तो गाइस, ये ginger hair growth mask hair regrowth के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आपके बाल बुरी तरह से झड़ गए हैं तो भी आप इस हेयर मास्क को कुछ दिनों तक यूज करेंगे, बहुत जल्दी से आपके झड़े बाल वापस आ जाएंगे, क्योंकि ये आपके रूट को एक्टिवेट करता है, जिससे नए बाल आने की जो संभावना वो काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। आपके स्कैल्प में ब्लड फ्लो को तेज़ करता है, यानी ब्लड सर्कुलेशन को तेज़ करता है, जिससे जो हमारा स्कैल्प है उसका रक्त संचार बढ़ जाता है और इससे हमारे बालों को पूरी तरह से पोषण मिलता है और बाल जल्दी से लंबे होते हैं। तो सारी चीज़ों को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने एक चम्मच कैस्टर ऑयल डाल दिया है। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको मिक्स करने में प्रॉब्लम होती है तो आप चाहें तो इसे मिक्सी में या जूसर में डालकर इसे ग्राइंड कर सकते हैं, या फिर आप इसको ऐसे भी अच्छे से मिक्स करके लगा सकते हैं। तो ये नुस्खा हमारा गाइस बनकर तैयार हो गया है। कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन होता है कि क्या हम इस नुस्खे को स्टोर कर सकते हैं। तो गाइस सर्दियों में आप इसको फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, लेकिन आप इसको चार या पाँच दिन के लिए ही स्टोर करें, इससे ज़्यादा आप स्टोर ना।
ज़्यादा समय के लिए अगर आप इसको स्टोर करते हो तो ये ख़राब हो जाता है, इसमें स्मेल आने लगती है।
इसीलिए आप इसको सिर्फ तीन या चार दिन के लिए ही स्टोर करें, वो भी फ्रिज में आप इसको स्टोर करें, बाहर स्टोर ना करें।
नेक्स्ट गाइस मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जितना ज़्यादा आप इस नुस्खे को फ्रेश इस्तेमाल करते हो उतना ज़्यादा इसकी जो भी कंपोनेंट है, जो भी प्रॉपर्टीज है, वो बिल्कुल सेफ़ होती हैं और आपको उसका पूरा फ़ायदा मिलता है। इसीलिए जब भी आप इसको इस्तेमाल करें, बिल्कुल ताज़ा बनाकर आप इसको इस्तेमाल करें। इससे इससे जो आपके झड़े बाल हैं वो बहुत जल्दी से उगना शुरू होंगे और बालों की जो ग्रोथ है वो भी तेज़ी से होगी।
आपकी
तो फ्रेंड चलिए जान लेते हैं इस नुस्खे को कैसे इस्तेमाल करना है। फ्रेंड सबसे पहले आपको इसको क्लीन स्कैल्प पर यूज़ करना है। इस तरह से मांग कर करके आपको इसको सिर्फ और सिर्फ अपनी स्कैल्प पर लगाना है। स्कैल्प पर लगाकर आपको इससे मसाज करनी है। मसाज करने से इसकी सारी प्रॉपर्टीज आपकी स्कैल्प में पेनिट्रेट होंगी। इससे आपका ब्लड फ्लो बढ़ेगा, आपकी स्कैल्प का ब्लड फ्लो बढ़ेगा, जिससे आपकी जो स्कैल्प में रूट्स हैं वे एक्टिवेट होंगी और बाल जल्दी से उगना शुरू होंगे और बालों की ग्रोथ भी तेज़ी से बढ़ेगी। तो इसको आपको इस तरह से मांग कर करके अपनी स्कैल्प में लगाना है। लगाकर इसको आधे घंटे के लिए अपने बालों में छोड़ देना है। आधे घंटे बाद आपको शैम्पू कर लेना है। आप चाहें तो इस हेयर मास्क को लगाकर ओवरनाइट भी छोड़ सकते हो और नेक्स्ट डे शैम्पू कर सकते हो। इसका प्रयोग फ्रेंड आपको हफ्ते में दो से तीन बार करना है। दो से तीन बार अगर आप इसको रेगुलर कुछ महीनों तक इस्तेमाल कर लेते हैं तो फ्रेंड आप देखेंगे आपके पतले से पतले बाल भी घने हो जाएंगे, मोटे हो जाएंगे
अगर आपके हेयर फॉलिकल्स जीवित हैं, पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुए हैं, तो वहाँ से नए बाल ज़रूर आएंगे, आपके पतले बाल मोटे घने ज़रूर होंगे। लेकिन।
और बालों की बहुत अच्छी ग्रोथ होगी। झड़े बाल आपके बहुत जल्दी से उगने लगेंगे। और अगर आपके बाल बुरी तरह से झड़ गए हैं और आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार इस्तेमाल कर लेते हो तो आप इसको लगभग पंद्रह से बीस दिनों में देखेंगे कि आपके झड़े हुए बाल उगना शुरू हो जाएंगे। तो फ्रेंड इस तरह से ये झड़े बालों को जल्दी से उगाने में, बालों की ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ाने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। स्कैल्प को भी क्लीन रखता है, बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है, स्कैल्प में किसी भी तरह का ये फंगस नहीं होने देता है। ये ginger hair growth mask friend बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है हेयर रीग्रोथ के लिए और बालों की लंबाई को भी बढ़ाने में। तो आप इस हेयर मास्क को ज़रूर इस्तेमाल करिएगा और अपना फीडबैक हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड इसी तरह की यूजफुल वीडियोज़ मैं अपने चैनल पर लेकर आती रहती हूँ, तो प्लीज़ चैनल SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को दबाएं, ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट करें ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। इसके अलावा आपका कोई भी सवाल है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching.